दोस्तों, अगर आप एक एंटरप्रेन्योर है, आप एक बिजनेसमैन है, आपके पास दोस्तों अपने बिजनेस के लिए कोई website है जिसमें आपने प्रोडक्ट या सर्विसेज को अपलोड कर रखा है और आप अपनी website को गूगल पे सबसे फर्स्ट पोजीशन पे रैंक करवाना चाहते हैं, या फिर दोस्तों आप एक ब्लॉगर है, आपने नया अभी कोई blog स्टार्ट किया है एंड आप अपने blog को गूगल में रैंक करवा के उससे पैसे कमाना चाहते हैं, तो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज पता है क्या है? SEO, यानी कि Search Engine Optimization. देखिए, SEO एक ऐसा ऑप्टिमाइजेशन टूल है गूगल का जिसकी मदद से आप अपनी बिजनेस website को एंड आप अपने blog को बड़ी आसानी से रैंक करवा सकते हैं और website या blog को रैंक करवा के गूगल में आप उससे बड़ा अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। अगर आप भी SEO को बारीकी से सीखना चाहते हैं एंड स्टेप बाय स्टेप इसका कंप्लीट नॉलेज लेना चाहते हैं तो आज का ये वाला वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल, मैं हूं एक digital marketing expert, founder of Vox Media Solutions dot com and आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि आप अपनी website का या blog का स्टेप बाय स्टेप SEO कैसे कर सकते हो, यानी कि उसको ऑप्टिमाइज कैसे कर सकते हो ताकि वो गूगल में सबसे नंबर वन पोजीशन पे रैंक करे। सबसे पहले स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने blog या website के लिए keyword research कैसे कर सकते हो और उसकी मदद से आप एक ऑप्टिमाइजेशन टाइटल को कैसे लिख सकते हो। दूसरे स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि गूगल में अपनी website या blog को रैंक करवाने के लिए आप अपने कंटेंट को किस तरह से सही तरीके से लिख सकते हैं ताकि गूगल का रोबोटिक सिस्टम आपके कंटेंट को जल्दी पढ़े, जल्दी समझे और वो आपकी website या blog को रैंक करवाए। तीसरे स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आप SEO के रूल्स एंड रेगुलेशन अपने पेज पे या अपने कंटेंट पे अप्लाई करेंगे ताकि वो जल्दी से गूगल में रैंक कर जाए। तो इन थ्री स्टेप्स SEO की संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाला हूं। वीडियो थोड़ा लंबा होगा, लेकिन अगर आप वीडियो को एंड तक देखोगे तो SEO से रिलेटेड आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और नेक्स्ट टाइम आप भी अच्छे से SEO करके अपनी website को या अपने blog को बड़ी आसानी से रैंक कर पाएंगे। शुरू करते हैं वीडियो की। वीडियो की शुरुआत करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप सभी प्यारे दोस्तों से करना चाहूंगा। अगर आपको लगता है कि वीडियो और चैनल आपके लिए काम का है तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना एंड मेरे साथ कनेक्ट होने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस करना। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले अगर आप SEO करना चाहते हैं तो हम स्टेप बाय स्टेप SEO को सीखेंगे ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। तो SEO करने में जो सबसे पहला स्टेप होता है वो क्या होता है?
सबसे पहला स्टेप होता है दोस्तों keyword research. देखिए, आपके पास कोई blog है, website है, उसके लिए आप परफेक्ट keyword research कैसे करेंगे ताकि गूगल में वो फर्स्ट पोजीशन पर रैंक करे। फॉर एग्जाम्पल यहां पे आप देख सकते हैं गूगल के ऊपर मैं अभी आ रखा हूं एंड यहां पे मेरी website देख सकते हैं आप। ये मेरी एक website है जिसका आज मैं आपको लाइव SEO करके दिखाने वाला हूं यहां पे प्रैक्टिकली, ठीक है। एंड इसके लिए हम कीवर्ड भी रिसर्च करेंगे, हम कंटेंट भी लिखेंगे एंड उसका On-Page SEO भी करेंगे। देखिए, keyword research करने का सबसे आसान तरीका इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपको करना क्या है, गूगल पे जाना है एंड जिससे रिलेटेड आपका बिजनेस है, जिससे रिलेटेड आपका website या blog है, उससे रिलेटेड आपको यहाँ पे गूगल में कीवर्ड डालने हैं। जैसे मान लो मेरी website है वर्डप्रेस होस्टिंग से रिलेटेड, तो मैं यहां पे डालूंगा दोस्तों, जैसे मान लो वर्ड वर्डप्रेस होस्टिंग एंड मैं यहां पे डाल के इसको सर्च कर लूंगा। तो सिंपली आपको ऐसे करना है। जैसे दोस्तों आप सर्च बटन पे क्लिक करोगे, अब यहां पे आप देख सकते हैं वर्डप्रेस होस्टिंग एंड अगर आप वर्डप्रेस होस्टिंग यहां पे टाइप करते हैं, आपके पास कुछ एक्सटेंशन है, तो देखिए यहां पे आपको वो एक्सटेंशन जो टॉप लेवल के कीवर्ड्स हैं वो आपको दिखाते हैं। अब आप ये सोचेंगे कि ये कौन सा एक्सटेंशन है, तो ये है दोस्तों कीवर्ड सर्फर, जिसको आप बड़ी आसानी से क्रोम एक्सटेंशन यूज कर सकते हैं और ये आपको बता देगा। अब यहां पे आप दोस्तों देख सकते हैं आपके सामने कुछ रिलेटेड कीवर्ड्स आ रहे हैं, जैसे best hosting for WordPress, best hosting for WordPress, best hosting for WordPress India. इसी टाइप से आपके पास यहां पे काफी बड़ी लिस्ट आती है। तो ये आप चूज कर सकते हैं कि आपको कौन से कीवर्ड पे वर्क करना है। अगर आप देखेंगे गूगल में, तो गूगल में भी आपको एक आसान तरीका मिलता है keyword research करने का, और ये आपके सामने आ रहा है यहाँ पे। जैसे मान लो WordPress hosting free, WordPress hosting India, best WordPress hosting, WordPress hosting cheap, यहाँ पे इस टाइप से देखिए आपके सामने कीवर्ड्स आ रहे हैं। अब यहां पे आपको एक कीवर्ड चूज करना है। हमेशा इस चीज का ध्यान रखना, अगर आप किसी blog या पेज को रैंक करवाना चाहते हैं गूगल, तो हमेशा आप सिर्फ एक कीवर्ड पे वर्क करिएगा। मल्टीपल कीवर्ड्स यूज करेंगे तो हो सकता है कि आपका blog या website रैंक नहीं करे, ठीक है। तो जैसे मान लो हम यहां पे चूज करते हैं बेस्ट वर्डप्रेस होस्टिंग। अब इसका जो सर्च वॉल्यूम है वो हम देख लेते हैं कि कितना सर्च वॉल्यूम है। सर्च वॉल्यूम का मतलब क्या होता है? सर्च वॉल्यूम का मतलब होता है कि कितने लोग बेस्ट वर्डप्रेस होस्टिंग को हमेशा गूगल पे जाके सर्च करते हैं। तो अप्रॉक्स यहां पे देख सकते हैं इंडिया में 1600 लोग इसको सर्च करते हैं और इसका जो सर्च वॉल्यूम है वो इनफ है, क्योंकि इन सभी कीवर्ड्स में इतने ही की जो है वॉल्यूम होते हैं। आपके बिजनेस से रिलेटेड कितने वॉल्यूम है, कितने keyword research हैं, वो आप देख लीजिएगा ये वाला एक्सटेंशन यूज करके कीवर्ड सर्फर। अब जैसे मान लो यहां पे मैं ये वाला जो कीवर्ड है वो चूज कर लेता हूं, बेस्ट वर्डप्रेस होस्टिंग, और इसी के ऊपर मैं एक पूरा का पूरा On-Page SEO करूंगा, एक पेज बना के या एक blog बना के। अब आपको देखिए, मान लो ये आपके पास ये आ गया जिस पे हमने यूज कर लिया बेस्ट वर्डप्रेस होस्टिंग। अब आप चाहें तो उसका कंपटीशन भी देख लीजिएगा एंड ये भी देख लीजिएगा कि कितना इसमें कंपटीशन है, कितनी ज़्यादा इस पे लोग काम कर रहे हैं। तो उसके लिए आप अलग-अलग टूल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं keyword research करने के लिए। आ, जैसे सेमरश एक अच्छा टूल है, उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं, और सेमरश के अलावा और भी काफ़ी सारे टूल्स हैं, उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। बट ये एक अच्छा ऑप्शन है, अगर आप On-Page SEO सही ढंग से करेंगे तो गूगल में रैंक कर ही जाएगा आपका पेज, ठीक है। तो जैसे मान लो ये वाला कीवर्ड हमने चूज कर लिया, अब हम जाते हैं हमारी website पे और हम क्या करते हैं, जैसे मान लो यहाँ पे वर्डप्रेस website का एडमिन आपको ओपन करना है, एंड एडमिन ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, आप जिस पेज का On-Page SEO करना चाहते हैं या जिस blog का On-Page SEO आप करना चाहते हैं वो सबसे पहले आपको यहाँ पे ओपन करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास एक website है, उसको मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया। अब यहाँ पे आपको करना क्या पड़ेगा, अगर मान लो आपके पास पोस्ट है तो आपको पोस्ट का SEO करना है तो आप यहाँ पे न्यू पोस्ट करेंगे, और अगर आपको पेजेस का SEO करना है और पेजेस का ऑप्टिमाइजेशन करना है तो यहाँ पे आप पेजेस टाइप करेंगे। फॉर एग्जाम्पल हम क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पे हम पोस्ट के ऊपर जाते हैं एंड यहाँ पे ऐड न्यू पोस्ट के ऊपर क्लिक करते हैं एंड हम यहाँ पे एक नया पोस्ट क्रिएट करेंगे एंड उसका हम SEO करना सीखेंगे। पेजेस में भी सेम स्ट्रैटेजीज होती है, कुछ चेंजेस नहीं होते। आप जिस प्रकार से पोस्ट के SEO करते हैं उसी प्रकार से आपको पेजेस के SEO करने होते हैं। तो यहां पे जैसे मान लो हमने एक नया पेज यहां पे ले लिया, अब इसमें आपको पूछ रहा है कि आप सबसे पहले अपना टाइटल डालिए। तो देखिए टाइटल आप जो भी आपका वर्डप्रेस का जो कीवर्ड आपने लिया या blog का कीवर्ड आपने लिया वो आपको सबसे पहले यहां पे पेस्ट करना है। अब यहां पे बेस्ट वर्डप्रेस होस्टिंग, ये तो आपका मान लो कीवर्ड हो गया। अब इसके आगे और पीछे आपको कुछ लगाना है ताकि उस पर सीटीआर भी आए, ठीक है, क्योंकि सीटीआर सबसे इंपॉर्टेंट है। सीटीआर का मतलब होता है क्लिक थ्रू रेट। अगर आपके पोस्ट पे सीटीआर नहीं आएगा तो गूगल में वो रैंक नहीं करेगा। तो सीटीआर लाने के लिए कुछ ऐसी चीजें आपको लिखनी पड़ेगी, कुछ ऐसे टेक्स्ट आपको लिखने पड़ेंगे ताकि लोग उस पर क्लिक करें। तो जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं यहां पर लिख देता हूं top seven best WordPress hosting company in India 2024। तो इस तरह से हमने एक टाइटल दिया हमारे blog को या फिर हमारे पेज को। अब ये आपका काम हो गया टाइटल लिखने का। तो ये जो हमारा स्टेप है ना, ये हमारा सबसे पहला स्टेप है जिसमें हम एक टाइटल लिखते हैं किसी भी blog को या फिर किसी भी पेज को अगर हम ऑप्टिमाइज करते हैं तो। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे।
नेक्स्ट स्टेप क्या होता है? नेक्स्ट स्टेप होता है आपकी कंटेंट राइटिंग। देखिए, अगर आप अपने blog का या फिर अपने पेज का ऑप्टिमाइजेशन कर रहे हो या फिर उसका SEO कर रहे हो, तो आपका ये जो कंटेंट आता है ना, बीच में जो कंटेंट लेंथ होती है, ये सबसे ज्यादा इफेक्ट करता है आपके ऑप्टिमाइजेशन पे या फिर आपकी रैंकिंग पे। तो आपको यहां पे किस प्रकार से कंटेंट लिखना पड़ता है वो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो यह है दोस्तों आपका स्टेप नंबर टू, कंटेंट राइटिंग। अब देखिए, कंटेंट राइटिंग के लिए मैं आपको दो चीजें रिकमेंड करूंगा। एक तो आप कंटेंट राइटर हायर कर लो या फिर खुद कंटेंट राइटिंग करो तो आपका blog रैंक करेगा। दूसरा है कि आप आजकल जो एआई चल रहा है, यानी कि चैट जीपीटी या फिर जो अलग-अलग एआई टूल्स हैं, उनका आप इस्तेमाल कर सकते हो फॉर कंटेंट राइटिंग। बट वो रिकमेंडेशन नहीं है, आप आइडिया के लिए ले सकते हो, बट आपको हमेशा ऑर्गेनिक पे काम करना है। ऑर्गेनिकली अगर आप लिखोगे अपनी लैंग्वेज में तो हंड्रेड परसेंट गूगल आपका पेज रैंक करवा सकता है। बट अगर आप ऐसे सोच रहे हो कि मैं तो चैट जीपीटी से ही काम चला लूंगा, तो उस कंडीशन में हो सकता है कि आपकी मेहनत बेकार भी चली जाए। फिलहाल अभी के लिए, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में हम बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं करेंगे, तो हम क्या करेंगे, अभी के लिए हम चैट जीपीटी का इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए, चैट जीपीटी के ऊपर मैं जाता हूं, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम टाइप करते हैं गूगल में chat GPT and simply search button पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे चैट जीपीटी के ऊपर जाते हैं website पे एंड यहाँ पे मैं लॉगिन बटन पे क्लिक करता हूँ। लॉगिन बटन पे क्लिक करने के बाद आपको इसका जो अकाउंट आपने बना रखा है जिससे वो आपको अकाउंट यहाँ पे लॉगिन करना है। अब चैट जीपीटी का अकाउंट कैसे बनता है वो तो आप सभी को आई थिंक आता होगा। तो यहाँ पे देखिए, मैं जो अपना अकाउंट है वो लॉगिन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं मैंने अपना चैट जीपीटी लॉगिन कर लिया और अब हमने जो blog लिखा है, जिस चीज़ पे हमने blog लिखा था उसी से रिलेटेड हम यहाँ पे एक कंटेंट लिखेंगे। तो जैसे मान लो हमारा ये blog हमने लिखा या फिर हमने पेज बनाया, तो इसको मैं क्या करता हूँ, यहाँ से इसका टाइटल कॉपी कर लेता हूँ। सिंपली आपको किस तरह से कंटेंट लिखना है वो मैं आपको बता रहा हूँ। अब यहाँ पे हम वापस आएंगे चैट जीपीटी पे एंड यहाँ पे इसको सबसे पहले तो पेस्ट करेंगे। अब यहाँ पे लिखेंगे हम write a blog post using keyword top ten, top seven best WordPress hosting company in India, ठीक है, इस टाइप से हम लिखेंगे एंड इसको हम लोग यहाँ पे एंटर करेंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, आ, जो आ, क्या बोलते हैं इसको, चैट जीपीटी। चैट जीपीटी हमारे लिए टॉप सेवन जो होस्टिंग कंपनीज है उनके बारे में हमें एक पूरा का पूरा blog यहाँ पे लिख के दे रहा है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने एक हमें टाइटल भी जनरेट करके दिया है। अगर आप चाहें तो इस टाइटल को भी वैसे यूज़ कर सकते हैं, बट हमने हमारा टाइटल बना लिया है, वो हमारे लिए बेस्ट इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे सबसे पहले इंट्रोडक्शन हमें लिखा, हमारे लिए लिखा गया है एंड बाकी जो सेवन होस्टिंग कंपनीज है उनके बारे में हमें डिटेल दी गई है। तो हम क्या करते हैं, सिंपली इसको कॉपी कर लेते हैं यहाँ से एंड यहाँ पे कॉपी करने के बाद हम जाएंगे सबसे पहले वर्ड में एंड इसको हम पेस्ट करेंगे वर्ड में।
अब वर्ड में पेस्ट क्यों करना है, क्योंकि यहाँ पे जब भी हम आ, किसी भी ब्लॉग पोस्ट को या किसी भी कंटेंट को हम जब कॉपी करते हैं तो किसी किसी वर्ड में आपको लिंक्स भी दे दी जाती है, तो वो लिंक्स आपके लिए आ, थोड़ा गलत इफेक्ट कर सकती है। तो यहाँ से देखिए इसको हम यहाँ पे पेस्ट करेंगे एंड हम दोबारा से अब यहाँ से कंट्रोल ए करेंगे एंड कंट्रोल ए करके फिर हम जाएंगे हमारे ब्लॉग में यहाँ पे एंड इसको हम दोबारा से कंट्रोल यहाँ पे वी करेंगे। तो इस टाइप से देखिए आपका पूरा का पूरा ब्लॉग जो है यहाँ पे आ चुका है। अब ये मैंने आपको बताया यूजिंग चैट जीपीटी कि चैट जीपीटी का इस्तेमाल करके आप कंटेंट कैसे लिख सकते हैं, बट मैं हमेशा रिकमेंड करूंगा कि आप अपने अनुसार लिखिए या फिर किसी कंटेंट राइटर से लिखवा दीजिए। अब यहाँ पे एक चीज हमेशा ध्यान रखना, ये जो आपने चैट जीपीटी का इस्तेमाल करके कंटेंट लिखवाया है ना, ये पूरा अभी तक रेडी नहीं है। मतलब आप ऐसा मत समझ लेना कि ये आपने टाइटल लिख दिया और आपने ये कंटेंट लिख दिया तो इसका मतलब ये है कि ये ब्लॉग या फिर ये पेज गूगल में रैंक करने लग जाएगा, ऐसा नहीं है। ये जो आपने टाइटल लिखा है और ये जो आपने कंटेंट लिखा है ना, अब मेन इसका आपको ऑप्टिमाइजेशन करना पड़ेगा और आपको SEO के सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस यहाँ पे यूज करने पड़ेंगे और साथ ही साथ इस कंटेंट को मॉडिफाई भी करना पड़ेगा according to Google rules and regulations, तब जाके आपका पेज रैंक करता है गूगल में, अदरवाइज नहीं करेगा। ठीक है, तो देखिए टू स्टेप्स आपने सीख लिए। पहला कि आप किस टाइप से टाइटल लिखोगे keyword research करके, एंड सेकंड आप किस टाइप से कंटेंट लिखोगे। बट कंटेंट मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा चैट जीपीटी। यहां पे मैंने समय बचाने के लिए बस चैट जीपीटी का इस्तेमाल किया है। अब आपका स्टेप नंबर आता थ्री, जिसमें आप यूज करना सीखेंगे SEO के रूल्स एंड रेगुलेशंस, जिसमें मैं आपको मॉडिफिकेशन करना भी बता रहा हूं यहां पे कंटेंट का, और SEO के रूल्स एंड रेगुलेशंस कैसे इस्तेमाल किए जाते हैं वो भी बता रहा हूं। तो सबसे पहला रूल क्या होता है? सबसे पहला रूल होता है कि आपका जो यहां पे मेन आपका जो कीवर्ड है, जिसको बोलते हैं आप फोकस कीवर्ड, जैसे यहां पे seven best WordPress hosting company या फिर seven best hosting company in India, ये जो आपका फोकस कीवर्ड है ना, इस फोकस कीवर्ड को आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और आपकी जो भी website है उसमें आपको एक प्लगइन का इस्तेमाल करना पड़ता है, जिस प्लगइन का नाम है दोस्तों योस्ट SEO. यहाँ पे आपको गूगल में जाना है सबसे पहले एंड यहाँ पे आपको टाइप करना है योस्ट SEO एंड यहाँ पे योस्ट SEO का जो प्लगइन है वो आपको मिल जाता है। देखिए यहाँ पे योस्ट SEO डॉट कॉम इसका प्लगइन आपको मिल जाता है एंड इस प्लगइन को आप क्या करोगे, देखिए यहाँ पे Yoast SEO the number one WordPress hosting plugin, इसका जो प्लगइन है वो आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा एंड यहाँ से डाउनलोड करने के बाद इसको आप अपनी website में इंस्टॉल कर लीजिएगा। बस आपको और कुछ नहीं करना है। इंस्टॉल करने के बाद देखिए यहाँ पे योस्ट SEO इस तरह इस प्रकार से जब भी आप कोई ब्लॉग लिखेंगे, जब भी आप किसी पेज का SEO करेंगे तो यहाँ पे इस टाइप से वो आपको दिखने लग जाता है।
अब आपके मन में यह भी सवाल आएगा कि योस्ट SEO जो प्लगइन है वो हम क्यों इंस्टॉल करें और इसका यूज हम क्यों कर रहे हैं यहाँ पे। तो देखिए इसका यूज हम इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि जब भी आप वर्डप्रेस वेबसाइट में SEO करते हो तो योस्ट SEO आपको SEO Optimization करने में आपकी थोड़ी मदद कर देता है, जिसमें आपको फोकस कीवर्ड या फिर दोस्तों सर्च रिजल्ट जिसको बोलते हैं मेटा डिस्क्रिप्शन, वो सारी चीजें लिखने में और आपके blog का या फिर आपके पेज का ऑप्टिमाइजेशन करने में, SEO के रूल्स एंड रेगुलेशन को यूज करने में ये हमारी हेल्प कर देता है। क्योंकि ऐसे सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस को पकड़ना, उनकी आ, उसके अकॉर्डिंग SEO करना बहुत मुश्किल काम है। बट योस्ट SEO के अंदर वो सारी चीजें ऑलरेडी फिट करी गई है, जिससे हमें योस्ट SEO बताएगा कि हमारा जो SEO का blog है या फिर हमारा जो पोस्ट है उसका हमने सही तरीके से SEO किया है या नहीं किया। तो इस प्लगइन की मदद से ये हमें यहाँ पे बेनिफिट्स मिल जाते हैं। अब ये जो प्लगइन है वो फ्री में यूज कर सकते हो आप, उसका कोई पैसा नहीं देना पड़ता। एंड अगर आपको और भी ज़्यादा एडवांस SEO चाहिए तो आप इसका पेड वर्जन भी ले सकते हो, बट वो मेरी तरफ से रिकमेंडेशन नहीं है। आप फ्री में भी अगर आपको SEO आता है तो आप कर लोगे, उसमें भी ऑप्टिमाइजेशन हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे मान लो हमने यहाँ पे फोकस कीवर्ड यहाँ पे कॉपी किया, seven best WordPress hosting company. अब यहाँ पे सबसे पहला जो रूल आपको इस्तेमाल करना है वो करना है यहाँ पे फोकस कीवर्ड। देखिए फोकस कीवर्ड होता है जिसमें आप गूगल को ये बता रहे हैं कि हमारा जो blog है ना वो किसके बारे में है। तो फोकस कीवर्ड किसको बोलते हैं, हमारा जो blog है वो किसके बारे में। अब यहाँ पे हमने फोकस कीवर्ड डाल दिया। फोकस कीवर्ड के साथ साथ यहाँ पे आप साइड में टैग भी डाल देना। जैसे मान लो हमने यहाँ पे डाला टैग, फिर एक और टैग डालते हैं हम, जैसे वर्डप्रेस होस्टिंग कंपनी, या फिर जैसे मान लो सेवन बेस्ट हमने डाला तो यहाँ पे सेवन को अभी हटा देंगे हम लोग, एंड यहाँ पे बेस्ट वर्डप्रेस होस्टिंग यहाँ पे इस टाइप से डाल देंगे। फिर हम यहाँ पे इसको कॉपी पेस्ट कर देंगे, एंड यहाँ पे हम दोबारा से यहाँ पे सेवन बेस्ट को भी हटा लेंगे, एंड यहाँ पे हम वापस से इसको ऐड कर देंगे। तो ये सारी चीजें भी आपको इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। अब उसके बाद फोकस कीवर्ड डालने के बाद, टैग डालने के बाद आपको एक और रूल इस्तेमाल करना है, और ये दोस्तों आपका मेटा डिस्क्रिप्शन। ये देखिए इसको बोलते हैं मेटा डिस्क्रिप्शन। अब मेटा डिस्क्रिप्शन आप कैसे लिख सकते हैं और मेटा डिस्क्रिप्शन होता क्या है मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले तो आप यहां पे seven best WordPress hosting company, ये वाला जो आपने फोकस कीवर्ड या फिर आपने जो टाइटल लिया उसी को आप कॉपी पेस्ट कर दीजिए। अब आप मेटा डिस्क्रिप्शन होता क्या है वो समझ लो। जैसे मान लो हम यहां पे डाल रहे हैं digital marketing company in Jaipur, ठीक है। अब digital marketing company in Jaipur हम डाल रहे हैं, तो जब हम ये कीवर्ड डालते हैं गूगल में तो देखिए गूगल क्या करता है, इस कीवर्ड को एक बार लेता है और अपना जो उसका सर्वर है उसमें इस कीवर्ड से रिलेटेड जो भी इंक्वायरीज है उनको लेके आता है और हमारे सामने रिजल्ट प्रोवाइड करता है। अब इसमें होता क्या है, जैसे मान लो गूगल को कैसे पता चलेगा कि जो टॉप लेवल की बेस्ट होस्टिंग कंपनीज है वो कौन सी है, वो पता चलता है उसको SEO के कंटेंट से। जैसे मान लो यहां पे आ रहा है ये वाला जो website है ये आ रहा है सौरभ जैन करके। अब इसने लिख रखा है top twenty digital marketing agencies in Jaipur, ये इसका टाइटल है, ये इसका टाइटल जिसमें आप देख सकते हैं डिजिटल मार्केटिंग कंपनी हमने यहां पे टाइप किया तो यहां पे आ रहा है ट्वेंटी डिजिटल मार्केटिंग एजेंसीज।
और यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं नीचे, Jaipur has the best digital marketing agency specialist in serving small companies. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये डिजिटल मार्केटिंग एजेंसीज जो वर्ड है ना वो नीचे भी आ रहा है। और इस वाले जो पूरे जो ये सेंटेंस है ना यहाँ से लेके यहाँ तक, इसको बोलते हैं मेटा डिस्क्रिप्शन। अब मेटा डिस्क्रिप्शन और आपका टाइटल अगर दोनों मैच खा रहा है और आपका कीवर्ड मैच खा रहा है तो जो सबसे बेस्ट मेटा डिस्क्रिप्शन लिखा गया है उसी को गूगल ऑप्टिमाइज करता है और आपके सामने लेके आता है और आपको दिखाता है। तो मेटा डिस्क्रिप्शन किसको बोलते हैं, आई थिंक वो डाउट भी आपका क्लियर हो गया होगा। तो आपको एक बेस्ट मेटा डिस्क्रिप्शन लिखना पड़ता है जिससे आपका blog या फिर आपकी वेबसाइट गूगल में रैंक करने लग जाए, ठीक है। तो मेटा डिस्क्रिप्शन किस टाइप से लिखेंगे हम वो यहाँ पे सीख लेते हैं। जैसे मान लो हम क्या करते हैं, मेटा डिस्क्रिप्शन लिखने का तरीका होता है वो हम यहाँ पे अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे जैसे मान लो हम मेटा डिस्क्रिप्शन लिख रहे हैं तो यहाँ पे हम लिख रहे हैं जैसे seven best WordPress hosting company यहाँ पे हम लिख रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए हम किस टाइप से लिखेंगे इसको, इस टाइप से हमने लिखा। अब ये पूरा एक मेटा डिस्क्रिप्शन हो गया आपका। अब ये देखिए क्या चीजें हमने इसमें इस्तेमाल करी है और कैसे हम गूगल को बताएंगे कि ये हमारा मेटा डिस्क्रिप्शन है और इसमें हमने ये सारी चीजें लिख के बता दी है गूगल को ताकि वो हमारे मेटा डिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग हमारे पेज को रैंक करवाएं। जैसे मान लो इसमें हमने लिखा here is list of seven best WordPress hosting company in India, और अगर आप देखेंगे तो यही हमारे blog का टाइटल है। देखिए best seven best WordPress hosting company in India, और यही हमारा blog है और यही हमारा कंटेंट है। इसमें हमने लिख दिया है वही best seven best WordPress hosting company in India, and फिर से हमने यहाँ पे कीवर्ड को रिपीट किया है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं वर्डप्रेस होस्टिंग कंपनी, ठीक है, यहाँ पे फिर से हमने कीवर्ड को रिपीट कर दिया एंड यहाँ पे बेस्ट होस्टिंग को फिर से हमने रिपीट कर दिया। तो हमने एक जो कीवर्ड है या फिर उससे रिलेटेड जो कीवर्ड्स हैं उसको हमने यहाँ पे टू थ्री टाइम्स को रिपीट किया है ताकि हमारा जो मेटा डिस्क्रिप्शन है वो सही तरीके से लिख जाए और गूगल उसको रैंक करवा दे, ठीक है। मेटा डिस्क्रिप्शन का भी आपके दिमाग में जो सवाल था वो क्लियर हो गया होगा। एक चीज और है, आपका SEO टाइटल। SEO टाइटल भी देखिए जरूरी है आपके लिए, और ये जो आपका यहाँ पे टाइटल है ना इसी को आपको कॉपी करना है और सिंपली आपको वापस से यहाँ पे SEO टाइटल की जगह पे पेस्ट करना है। इसके अलावा आपको कोई चेंजेस यहाँ पे नहीं करने। ये देखिए मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। तो इस तरह से आपको SEO टाइटल लिखना पड़ता है। अब आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके देखिए, यहाँ पे अगर आप देखते हैं, एक बार क्लिक करेंगे SEO एनालिसिस पे, अगर आप योस्ट SEO प्लगइन यूज करते हैं तो इसमें आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पे छह प्रॉब्लम अभी भी आ रही है और सात जो SEO के रूल्स एंड रेगुलेशंस है टोटल यहाँ पे कितने हैं, करीब अप्रॉक्स तेरह चौदह यहाँ पे हमें रूल्स मिलते हैं थर्टीन, फोर्टीन या फिफ्टीन, जितने आप यूज़ करोगे उतना बेटर है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने सेवन जो SEO रूल्स एंड रेगुलेशन है उनको यूज़ कर लिया, जैसे keywords in SEO title, keywords good, good length, keywords in meta description, meta descriptions की लेंथ भी अच्छी है, use keyword before very good, and यहाँ पे टेक्स्ट लेंथ भी है हमारा 538 वर्ड्स की हमने पूरा कंटेंट लिखा हुआ है, एंड SEO का जो टाइटल है उसकी लेंथ भी हमारी सही है, ठीक है। तो हमने अप्रॉक्स सेवन रूल्स को यहाँ पे यूज कर लिया है। अभी भी हमारे छह रूल जो है वो बाकी है, यहाँ पे छह सात रूल अभी भी बाकी है जो हमें यूज करने पड़ेंगे। तो देखिए कैसे यूज करने हैं बाकी सारे कीवर्ड्स को। सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे इसके अंदर ये वाला जो पहला सेंटेंस है ना, इसके अंदर मॉडिफिकेशन करेंगे हम लोग यहाँ पे। जैसे in the, the world of hosting, choose the right provider for your success of your WordPress website with the increasing popularity of your WordPress content management system CMS. There has been a uh, surge in the company's hosting, particularly especially in WordPress in India. In this article, we will explain the top 7 best WordPress hosting companies in India. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं top seven best WordPress hosting companies in India, इसको हम बोल्ड कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। एंड अगर आप चाहें तो इसके अंदर आप छोटे मोटे और भी चेंजेस कर सकते हैं। एंड उसके बाद देखेंगे यहाँ पे ब्लू होस्ट इंडिया सबसे पहले आ रहा है, तो इसको हम यहाँ पे नंबर वन कर देंगे एंड यहाँ पे इस टाइप से हम लिखेंगे। एंड उसके बाद इसमें भी हम देख लेंगे कि यहाँ पे कहीं पे भी seven best hosting WordPress companies लिखा हुआ है कि नहीं, तो यहाँ पे नहीं लिखा हुआ। चलिए ठीक है, हम क्या करते हैं, दूसरा इसका नंबर टू रख देते हैं एंड इसको भी हम यहाँ पे बोल्ड कर देते हैं, ठीक है। एंड वापस से हम यहाँ पे इसको ऊपर कर लेते हैं। यहाँ पे इस ये थ्री नंबर का है तो हम इसको इस टाइप से कर लेते हैं एंड इसको भी हम बोल्ड कर देंगे। तो थोड़ा अट्रैक्टिव बनाना पड़ेगा ताकि ये लोगों के सही समझ में आए, ठीक है। फिर यहाँ पे ये फोर्थ नंबर है तो इसको भी हम इस टाइप से कर लेंगे। एंड इसी टाइप से हम जो बाकी जो आ, सारे जो होस्टिंग कंपनीज हैं उनके जो डिटेल्स हैं उनको हम यहाँ पे इस टाइप से कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ और ध्यान में रखनी है, एक आपका यहाँ पे रूल और इस्तेमाल करना है आपको, और वो है दोस्तों इमेज ऑप्टिमाइजेशन। जैसे मान लो ब्लू होस्ट के ऊपर यहाँ पे ये लिखा हुआ है सेंटेंस, तो हमें क्या करना पड़ेगा यहाँ पे या तो होस्टिंग से रिलेटेड या फिर दोस्तों ब्लू होस्ट से रिलेटेड आपको यहाँ पे इमेजेस ऐड करनी पड़ेगी, जिससे हमारे SEO के रूल्स एंड रेगुलेशंस यूज होते हैं। जैसे मान लो हम टाइप करेंगे यहाँ पे होस्टिंग, ठीक है, एंड यहाँ पे हम सर्च बटन पे क्लिक करेंगे। अब इमेजेस हमें लेनी है यहाँ पे, तो हम इमेजेस के ऊपर क्लिक करेंगे एंड इमेजेस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए इस टाइप से हमारे पास इमेजेस आ चुकी है। अब हम टूल्स पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे हम फ्री इमेजेस का इस्तेमाल करेंगे ताकि हमें कोई कॉपीराइट नहीं दे दे, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे मान लो वेब होस्टिंग करके ये वाली कोई अभी इमेज आ रही है, बट आप चाहो तो कैनवा से एक अच्छी प्रोफेशनल इमेज बना के उसको यूज़ करिएगा ताकि आपका जो blog है या फिर आपका जो पेज है वो थोड़ा और भी अट्रैक्टिव लगे लोगों को, ठीक है।
तो मैं इसको सेव कर लेता हूँ यहाँ से। अब वापस से मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे मैं इसका इमेज ऐड कर देता हूँ। जैसे ऐड मीडिया के ऊपर मैं क्लिक करूँगा, अपलोड के ऊपर क्लिक करूँगा, सेलेक्ट इमेज पे क्लिक करूँगा, तो ये देखिए ये इमेज है। मैं इसको यहाँ पे क्लिक करता हूँ एंड इसको ओपन कर लेता हूँ, यानी कि मैं इसको अपलोड कर लेता हूँ हमारी website में। यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी सारी इमेजेस को हमने ऑलरेडी यूज़ कर रखा है हमारे ब्लॉग्स में या फिर हमारे पेजेस में। तो ये वाली इमेज भी हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। अब इसको हम ऐड कर देंगे यहाँ पे एंड ये देखिए इस टाइप से इमेज आ चुकी है। मैं इसको सेंटर में कर देता हूँ एंड थोड़ा इसका लेंथ बढ़ा दूंगा इस टाइप से एंड इसके ऊपर हम लोग एल टेक्स्ट लगाएंगे यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे देखिए अल्ट्रा एल टेक्स्ट यहाँ पे हम लगाएंगे। तो एल टेक्स्ट क्या है हमारा, वर्ड प्रेस होस्टिंग कंपनी, ठीक है। एंड यहाँ पे हम अपडेट कर देंगे। अब अगर आप देखेंगे दोस्तों नीचे स्क्रॉल डाउन करके तो देखिए यहाँ पे हमारे पास पांच प्रॉब्लम रह गई है। एक प्रॉब्लम हमारी सोल्व हो गई और ये है दोस्तों इमेज वाली, ठीक है। तो इस टाइप से एक आपको इमेज यूज करनी है या फिर दोस्तों आप चाहें तो यहाँ पे हर एक कंपनी के नीचे आप इमेज ऐड कर सकते हैं और अपने blog को और ज़्यादा ऑप्टिमाइज आप कर सकते हैं। उसके बाद आपको एक और रूल यूज करना है जिसको बोलते हैं इनबाउंड, और एक को आपको यूज करना है आउटबाउंड लिंक्स। तो इनबाउंड लिंक्स क्या होती है? इनबाउंड लिंक्स होती है जिसमें आप क्या करते हैं कि आप किसी इनबाउंड लिंक्स में या आउटबाउंड लिंक्स में, आउटबाउंड लिंक्स में आप क्या करते हैं किसी और कंपनी का जो वर्ड यूआरएल है वो आप यहाँ पे ऐड कर देते हैं। तो जैसे मान लो यहाँ पे योस्ट SEO करके है हमारे पास, ठीक है। तो हम योस्ट SEO का जो लिंक है ना वो हम कहीं पे अगर हमारी website में लगा देंगे यहाँ पे, जैसे मान लो हम यहाँ पे लगा देते हैं, ठीक है। तो जैसे मान लो वर्डप्रेस या फिर दोस्तों या फिर हमने ब्लू होस्ट का के बारे में लिख रखा है, तो हम क्या करेंगे, हम ब्लू होस्ट ही यहाँ पे ऐड करेंगे। जैसे मान लो ब्लू होस्ट डॉट इन हमने टाइप किया एंड यहाँ से इसको कॉपी कर लेते हैं एंड यहाँ पे हम इसको डाल देंगे इसके अंदर यूआरएल, ठीक है। यहाँ पे ऐड करेंगे इसको और यहाँ पे इसका यूआरएल ऐड कर देंगे, ठीक है। और इसी टाइप से साइट ग्राउंड, इसी टाइप से होस्ट गेटर और बाकी जो कंपनीज है उनके यूआरएल भी हम ऐड करेंगे। एंड यहाँ पे अगर आप देखेंगे फिर से आके तो देखिए अब चार प्रॉब्लम बाकी रह गई है। एक है आपके पास इंटरनल लिंक्स। इंटरनल लिंक्स में क्या होता है कि आपकी website के अंदर अगर आपके पास और कोई पेजेस हैं या फिर आपके पास और कोई ब्लॉग्स हैं तो उनके यूआरएल आपको यहाँ पे ऐड करने पड़ते हैं। तो यहाँ पे जैसे मान लो यहाँ पे ब्लू होस्ट विस होस्ट होस्ट होस्टिंगर, ये हमारे पास एक blog है। तो हम क्या करते हैं, इस blog का जो यूआरएल है वो हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो इसका यूआरएल देखिए यहाँ से हम ले लेते हैं एक बार, सॉरी इसका जो प्रीव्यू है वो हम ले लेते हैं, ठीक है।
ये इसका हमने ले लिया यूआरएल एंड यहाँ पे हम आते हैं एंड ब्लू होस्ट के अंदर या फिर दोस्तों किसी के अंदर भी इसका जो यूआरएल है वो हम ऐड कर देते हैं। जैसे मान लो हम यहाँ पे होस्टिंग प्लान्स करके, तो इसके अंदर हम ये इमेज यूआरएल ऐड कर देंगे इस टाइप से, ठीक है। अब ये यूआरएल ऐड हो गया, वापस से हम नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और आप देख सकते हैं हमारे पास सिर्फ तीन जो प्रॉब्लम्स है वो बाकी बची है। एंड यहाँ पे दो प्रॉब्लम बाकी है main, keyword in introduction and density. Density अभी यहाँ पे हमारे पास दो बार ही हमें हमारा जो फोकस कीवर्ड है वो मिल रहा है हमारे पूरे blog में। एंड यहाँ पे इंट्रोडक्शन में भी हमारे पास जो फोकस कीवर्ड है वो इसको नहीं मिल रहा है, तो वो भी हम यहाँ पे यूज कर लेंगे। अब इंट्रोडक्शन इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं इंट्रोडक्शन। तो इंट्रोडक्शन में आपका जो पैराग्राफ है वो आपको इस टाइप से बनाना पड़ेगा ताकि ये जो वर्ड है ना, seven best hosting WordPress companies in India, ये जो है ना ये आपके इंट्रोडक्शन में कहीं भी आना चाहिए। तो जैसे मान लो यहाँ पे in the wet of the world of web hosting here हम कुछ ऐड कर देंगे हमारी मर्जी से, here we are listing top seven best hosting company in India, इस टाइप से हम यहाँ पे ऐड कर देंगे इंट्रोडक्शन के अंदर और हम इसको बोल्ड कर देंगे यहाँ पे इस टाइप से, ठीक है। तो बोल्ड जब आप करोगे ना तो क्या होगा कि ये जो आपका फोकस कीवर्ड है उसको कहीं ना कहीं इंट्रोडक्शन में ये पकड़ लेगा। ये देखिए अब हमारे पास जो दो प्रॉब्लम थी उनमें से एक प्रॉब्लम सोल्व हो चुकी है और ये जो SEO का हमने अभी चेंजेस किया है देखिए वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। और हमारा जो इंट्रोडक्शन है, जो हमारे पेज का इंट्रोडक्शन है या फिर जो हमारे blog का इंट्रोडक्शन है वो देखिए यहाँ पे आ चुका है, कीवर्ड इन इंट्रोडक्शन। तो ये भी हमारा एक SEO का रूल एंड रेगुलेशन होता है जो हमने कंप्लीट कर लिया। अब एक हमारे पास प्रॉब्लम बाकी है और ये प्रॉब्लम है कि हमें हमारा जो जो लेंथ है हमारे blog का या फिर हमारे पेज का, इसका जो लेंथ है ना वो टोटल है 553 वर्ड्स का, पाँच सौ तिरपन वर्ड्स इसमें लिखे हुए हैं, लेकिन हमें यहाँ पे सिर्फ दो बार ही जो हमारा कीवर्ड है वो हमें मिल रहा है। अब हम यहाँ पे वन परसेंट डेंसिटी पे काम करेंगे। वन परसेंट डेंसिटी का मतलब होता है कि एक परसेंट हम लोग यहाँ पे कीवर्ड डालेंगे हमारे blog में। अब एक परसेंट का मतलब होता है कि पाँच सौ तिरपन अगर हमारे पास वर्ड्स हैं तो हमें कम से कम यहाँ पे फाइव टाइम तो यूज करना ही पड़ेगा हमारा जो हमारा मेन कीवर्ड है या फिर हमारा जो फोकस कीवर्ड है। तो हम क्या करते हैं, जो हमारा फोकस कीवर्ड है उसको हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे, ठीक है। जैसे मान लो मैं इसको यहाँ से फोकस कीवर्ड को कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे Best WordPress hosting company in India, यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। एंड हमें ये जो आप पैराग्राफ लिखोगे या फिर जो भी आप लिख रहे हो इसके अंदर ये यूज करना पड़ेगा। तो मैं आपको हमेशा इसीलिए बोल रहा हूं कि आप जब भी आ, कोई blog लिखते हो तो आप अगर अपने अनुसार लिखोगे तो उसमें क्या होता है कि जो आपका फोकस कीवर्ड आपने दिया ना, उस कीवर्ड से रिलेटेड आप यहाँ पे कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन लिख दोगे और उस कीवर्ड को आप दो चार पांच बार रिपीट कर दोगे। जैसे पांच पांच सौ वर्ड आपने लिखे तो पांच बार आप रिपीट कर दो, एक हजार वर्ड्स लिखे तो एक दस बार आप रिपीट कर दो। तो इस टाइप से आपको करना पड़ेगा। जिसमें अभी फिलहाल के लिए मैं मान लो यहां पे जैसे कर लेता हूं, जैसे इनमोशन, तो यहां पे seven seven best WordPress hosting companies in India, InMotion, फिर इस टाइप से आपको जो पैराग्राफ आपको लिखना पड़ेगा। उसी प्रकार से यहाँ पे बेस्ट ब्लू होस्ट नंबर वन पे है, तो यहाँ पे मैं इसको ऐड कर देता हूँ एंड यहाँ पे मैं इसको ऐड कर देता हूँ। अब अगर आप देखेंगे दोस्तों तो मैंने यहाँ पे थ्री टाइम इसको कॉपी पेस्ट किया है एंड अगर मैं नीचे स्क्रॉल डाउन करूंगा ना तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो SEO एनालिसिस है ये seven best WordPress hosting company, इसमें अब आप देख सकते हैं सिर्फ एक प्रॉब्लम बची है और ये जो प्रॉब्लम है ये भी आप सॉल्व कर लोगे अगर आप थोड़ी मेहनत करोगे तो। लेकिन मेहनत जब होगी जब ये प्रीमियम हो जाएगा। मतलब अभी अगर आप देखेंगे तो SEO के जो थर्टीन रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वो आपने पूरे कर लिए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं सारे के सारे जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वो आपने पूरे कर लिए अप्रॉक्स। अब यहाँ पे कोई बाकी रूल नहीं रह गया। यहाँ पे अगर आप फ्यूचर इमेज लगाना चाहो तो ये भी लगा सकते हो, इसी इमेज को मैं यहाँ पे यूज कर लेता हूँ फ्यूचर इमेज के तौर पे। और ये वाली जो इमेज है वो जब हमारा blog सबसे नंबर वन पोजीशन पे आता है गूगल में या कहीं पे भी, तो ये वाली इमेज वहां पे दिखाई देती है, ठीक है। अब अगर आप देखेंगे दोस्तों तो यहां पे योस्ट SEO के अंदर हमें यहां पे ग्रीन सिग्नल मिल गया है। ग्रीन सिग्नल का मतलब है कि अब हमारा जो blog पोस्ट है या फिर हमारा जो पेज हमने बनाया है वो अभी पब्लिश होने के लिए रेडी हो चुका है और इसको अब हम यहां पे पब्लिश कर सकते हैं बड़ी आसानी से। और जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशंस है अप्रॉक्स हमने यहाँ पे पूरे कर दिए हैं according to SEO rules and regulations. अब आपको लास्ट में फाइनली यहाँ पे पब्लिक बटन दिख रहा है तो पब्लिक बटन पे क्लिक करेंगे और जैसे दोस्तों पब्लिश बटन पे क्लिक करोगे ये वाला जो blog पोस्ट है या फिर ये वाला जो पेज है वो पब्लिश हो जाएगा गूगल के अंदर। और अब आप इसके अंदर बैकलिंक्स बनाएंगे। बैकलिंक्स जितनी आप अच्छी बनाओगे अपनी website की उतना ही ज्यादा आपका website या फिर आपका blog रैंक करेगा गूगल के अंदर। अगर आप बैकलिंक्स बिल्कुल भी नहीं बनाओगे तो आपका blog रैंक नहीं करेगा गूगल में, क्योंकि जितनी बैकलिंक्स और जितना On-Page SEO आपका अच्छा होता है गूगल उतनी ही जल्दी आपके website या blog को ऑप्टिमाइज करता है। इस चीज को अपने माइंड में बिठा लेना।
अब कई सारे लोग अगर बिगनर है और वो ये सोच रहे हैं कि बैकलिंक्स क्या होती है, बैकलिंक्स कैसे बनती है, तो उसके ऊपर मैं वीडियोस बनाने वाला हूं इन फ्यूचर। आप चाहें तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको बैकलिंक्स के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी क्या कि बैकलिंक्स क्या होती है, कैसे बैकलिंक्स बनती है, On-Page SEO के लिए कौन सी बैकलिंक्स बनती है, डू फॉलो बैकलिंक्स क्या होती है, नो फॉलो बैकलिंक्स क्या होती है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बैकलिंक्स वाले वीडियो में बताऊंगा। ठीक है, तो आप उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो आज की इस वीडियो में हमने On-Page SEO के बारे में संपूर्ण जानकारी अप्रॉक्स ले ली है। आपने अगर पूरा वीडियो देखा है तो कमेंट में जाके full video, अपना नाम और अपनी सिटी का नाम जरूर टाइप करना ताकि मुझे पता चले कि ये वीडियो कौन और कहां से देख रहे हैं। अगर आप मेरे साथ कनेक्ट होना चाहते हैं, मुझसे कुछ सवाल जवाब करना चाहते हैं, तो आप हमें कमेंट में जाके सवाल जवाब भी कर सकते हैं, या फिर आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट हो सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसके अलावा अगर आप हमारी कंपनी की सर्विस चाहते हैं डिजिटल मार्केटिंग में, जिसमें वेबसाइट डिजाइनिंग, गूगल एड्स या फिर दोस्तों SEO या फिर सोशल मीडिया मार्केटिंग, किसी भी टाइप की अगर आप डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज चाहिए तो आप हमारे साथ भी कांटेक्ट कर सकते हैं। या फिर अगर आपको कोर्स करना है डिजिटल मार्केटिंग में तो भी आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। हम आपके साथ आपकी सर्विसेज भी हम आपको प्रोवाइड करेंगे एंड हम आपको कोर्स भी प्रोवाइड करेंगे डिजिटल मार्केटिंग का। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नई इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक आप वीडियोस को देखते रहिए, सीखते रहिए, आगे बढ़ते रहिए लाइफ में। जय हिंद दोस्तों।